तकरीबन पाँच घंटे लंबी चली केंद्रीय गृह मंत्री ने जो मीटिंग ली, सारी सुरक्षा बल और सुरक्षा एजेंसियां Jammu Kashmir से यहां पर आए हुए थे विवरण देने के लिए कि आखिर क्यों जम्मू में इतने आतंकी हमले हो रहे हैं। चार पॉइंट्स के ऊपर केंद्रीय गृह मंत्री ने जोर मारा। पहला जो पॉइंट था, उन्होंने कहा कि जम्मू में एरिया डोमिनेशन प्लान और जीरो टॉलरेंस प्लान के माध्यम से kashmir घाटी में हासिल की जानी चाहिए सफलताओं को दोहराने के निर्देश दिए गए। दरअसल हमने पिछले कुछ दिनों में देखा है कि किस तरह से साउथ ऑफ पीर पंजाल में वहां पर आतंक का साया जो है वो गहराता जा रहा है। कुछ समय पहले तक नॉर्थ ऑफ पीर पंजाल में आतंक का साया था, लेकिन अब जो है ये साउथ ऑफ पीर पंजाल में आतंकी हमले हो रहे हैं, चाहे वो डोडा हो, चाहे वो रियासी हो या कठुआ हो। तो इसके ऊपर केंद्रीय गृह मंत्री ने जोर दिया। और दूसरा था कि इनोवेटिव स्किल्स के जरिए आतंकियों पर कार्रवाई कर एक मिसाल कर, करने की कोशिश कर रही है मोदी सरकार। इनोवेटिव यानी टेक्निक के टेक्निक के ऊपर भी जोर दिया, क्योंकि अब अमरनाथ यात्रा आने वाली है तो टेक्निक के ऊपर ज़्यादा जोर देगी मोदी सरकार। अगर हम बात करें ड्रोन से सर्वेलेंस की या फिर चिप्स से कि किस तरह से बायोमेट्रिक्स के जरिए हर एक हर एक यात्री को सुरक्षित बनाने की जो कोशिश है वो की जाएगी। जो तीसरा पॉइंट है जिसके ऊपर केंद्रीय गृह मंत्री ने जोर दिया वो था कि सभी एजेंसियों को मिशन मोड पर काम करने की ज़रूरत है और एक तरीके से ये सुनिश्चित करना चाहिए कि जो भी यात्री अमरनाथ यात्रा के लिए जाएगा वो सुरक्षित रहे, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा टास्क रहेगा सुरक्षा एजेंसियों के सामने। और आखिर में Amit Shah ने सुरक्षा एजेंसियों के बीच ये भी बोला कि आपस में तालमेल बढ़ाएं, क्योंकि हमने देखा है अक्सर एक एजेंसी कोई रिपोर्ट देती है और दूसरी एजेंसी खारिज कर देती है। मिसाल के तौर पर आर्मी हमेशा ये बोलती रही है कि पिछले एक साल में जीरो इन्फिल्ट्रेशन हुआ है, लेकिन Jammu Kashmir पुलिस का अब ये कहना है कि जो ताज़ा घुसपैठ हुई है, ताज़ा हमले हुए, चार वारदातें जो जम्मू में हुई हैं, वो ताज़ा इन्फिल्ट्रेशन के मार्फत ही ये जो आतंकी हैं वो घुसने में कामयाब हुए। तो अच्छा एक आप, आपस में आप, आप एक अच्छा समन्वय बनाने की ज़रूरत है, एक अच्छे कोऑर्डिनेशन बनाने की ज़रूरत है, ताकि आप, आप दूसरे के एफर्ट को बूस्ट कर सकें, ना कि निगेट कर सकें। तो ये चार बातें जो है वो केंद्रीय गृह मंत्री ने जोर दी जब उन्होंने मीटिंग ली, और साथ में ये भी निर्देश दिए हैं कि जितने भी टूरिस्ट पॉइंट्स हैं, वेंटेज पॉइंट्स हैं जहाँ पे यात्री रुकते हैं या ठहरते हैं, या फिर kashmir घाटी की अगर हम बात करें जहाँ पर टूरिज्म के लिहाज से, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी लोग वहाँ पर पहुँचे हुए हैं, तो उन सभी स्पॉट्स को सुरक्षित किया जाए, ऐसा भी निर्देश सी आर पी एफ और पैरामिलिट्री को दिया गया है। तो पाँच घंटे लगभग ये मीटिंग लंबी चली और इसमें आर्मी से जुड़े हुए ऑफिसर्स भी थे, नेशनल सिक्योरिटी से जुड़े हुए भी थे, आर एन डब्ल्यू के ऑफिसर्स भी थे और इंटेलिजेंस ब्यूरो के भी ऑफिसर्स थे, और सभी ने अपनी अपनी जो बात है दो टूक केंद्रीय गृह मंत्री के सामने रखी। और होम मिनिस्टर ने इसी बात पर फोकस किया कि जीरो टॉलरेंस के तहत ही मोदी थ्री पॉइंट ओ की जो सरकार है वो आगे जाएगी। नई दिल्ली से कैमरा पर्सन मोहम्मद मुरसलीन के साथ Neeta Sharma, N D T V India के लिए।